हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त मनीष। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक आहूजा का मिक्सर। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये जो मिक्सर है, ये जो है, ये हमारा जो है चौदह चैनल का है। तो यहाँ से आप देख रहे हैं, ये इसका एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर। तो यहाँ पर सभी हमारे जो बोर्ड हैं उनकी यहाँ पर क्लिपिंग स्विच दी गई है, जैसे कि यहाँ वन टू थ्री। तो ये जिस जो हमें जिसको हमें वर्क करना है केवल उसी को यूज करने के लिए यहाँ पर इससे हम पावर ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो यहाँ पर स्लाइड की दी गई है, यहाँ पर आप देख रहे हैं, जो कि ये वॉल्यूम कंट्रोल के लिए ये है। तो यहाँ पर ये वॉल्यूम कंट्रोल के लिए है, जो कि यहाँ पर मैंने आपको बता दिया कि ये जो है हमारा ये चौदह चैनल का ये है। और इसमें आप जो दो यहाँ पर जो स्लाइडर की देख रहे हैं, ये जो है ये हमारा मास्टर वॉल्यूम है। तो यहाँ से जो हमारा ये लेफ्ट साइड का है और ये राइट साइड का जो मास्टर वॉल्यूम होता है, इससे हमारा ये कंट्रोल होता है। तो लेफ्ट राइट जो हमारा होता है वो हमारा स्टीरियो में होता है। तो यहाँ पर स्टीरियो और मोनो को करने के लिए यहाँ पर देखिए एक स्विच दी गई है यहाँ पर। तो यहाँ पर लिखा है मोनो और स्टीरियो आउटपुट। तो यहाँ पर ये देख रहे हैं, जब आप इसको जो है पुश कर देंगे तो ये मोनो में हो जाएगा, जब इसको आप विदाउट पुश में यूज करेंगे तो ये स्टीरियो में वर्क करेगा। तो अभी इस समय ये स्टीरियो में, तो इसको मैंने दबा दिया, अब ये मोनो हो गया। अब यहाँ पर देखिए ये पीक के लिए है। तो यहाँ पर अगर आपको पीक बढ़ानी है तो यहाँ से इसको जब दबा देंगे तो फिर ये पीक इसका ऑन हो जाएगा, और इसको जब ऊपर कर देंगे तो इसका पीक जो है ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पर ये दोनों मास्टर वॉल्यूम है। अब हम इधर आते हैं तो यहाँ पर देखिए, जैसे कि हमारे कुछ मोबाइल फ़ोन होते हैं जिनमें गेन बहुत कम होता है, यानी कि उसमें ऑडियो फ्रिक्वेंसी कुछ कम निकलती है। तो उसके लिए क्या होता है कि हम यहाँ पर कपलिंग की लीड जो है यहाँ पर लगाते हैं। इससे क्या करता है कि ये हमारा जो है ये गेन ये गेन को बढ़ा देता है, यानी कि हमारे ऑडियो में थोड़ी गेन बढ़ा देता है। तो यहाँ पर देखिए रहे हैं, इसमें जो मिनिमम गेन है यहाँ पर आठ ओम है। उसके बाद फिर हम आगे की तरफ आते हैं और यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए ये जो है यहाँ पर लिखा है टेप। तो यहाँ पर भी ये गेन के ही लिए है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जैसे कि हमारे जो ऑडियो जो हमारे लेफ्ट राइट, जैसे कि आपने ये देखा आरसीए सॉकेट होता है, जो कि हमारे कलर टीवी, डीवीडी और एम्पलीफायर में जो है इसको यूज किया जाता है। तो इसमें एल और आर है, यानी कि लेफ्ट और राइट है यहाँ पर। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप ये आर ई सी लिखा है, यानी कि ये रिसीवर, यानी कि ये इनपुट करेगा यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पर आप दो कपलिंग लीड लगा सकते हो। तो मैंने आपको बताया ये दो चैनल का है। तो यहाँ पर जैसे एल लिखा है तो ये लेफ्ट लेफ्ट का है, ये राइट राइट का। तो यहाँ पर आप दो फोन का ऑडियो यहाँ पर आप दे सकते हैं। तो यहाँ पर ये कुछ इसमें जो है सॉकेट के कनेक्शन यहाँ पर बताए गए हैं। जैसे कि अगर आप मोबाइल से यूज करते हैं तो यहाँ पर जो है फर्स्ट पिन होता है ये लेफ्ट साइड का होता है, ये जो बीच वाला पिन होता है राइट का होता है, और ये जो थर्ड पिन है ये ग्राउंड होता है। तो ये हमारा जो स्टीरियो होता है। और जहाँ पर हम आक्स को सेंड करते हैं या फिर हम रिटर्न ले लेते हैं, तो यहाँ पर जो है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आक्स को सेंड और रिटर्न करने के लिए यहाँ पर देखिए दो सॉकेट बने हैं। तो यहाँ पर ये आक्स सेंड है, यानी कि यहाँ से इनपुट हम इसको देते हैं, और ये आक्स रिटर्न है, यानी कि यहाँ से हम इनपुट को निकाल कर किसी दूसरे में देते हैं।
और यहाँ पर जो है एलईडी वीयू मीटर लगा है, तो यहाँ पर ये हमारा आक्स को दिखाता है और ये जो है हमारा ये इको को दिखाता है। तो यहाँ पर ये आप देख रहे हैं, यहाँ पर ये डिले लगा हुआ है, देख रहे हैं डिले है। ये ये जो हम सेंड करते हैं, यानी कि यहाँ पर अगर हम ऑडियो सेंड कर रहे हैं तो इस इससे हम कंट्रोल करेंगे ये ऑडियो सेंड के लिए। और ये अगर ऑक्स रिटर्न कर रहे हैं तो इसके लिए जो रिटर्न वाला है ये नीचे वाला जो है हम इसको यूज करेंगे। ये जो हमारा थर्ड ये पॉइंट है ये हमारा पैन का है और यहाँ पर ये लेवल है जिससे कि हम ले, लेवल को सेट करते हैं, ये वीयू मीटर का। और यहाँ पर ये डिले है, ये रिपीट है। अब ये आगे आते तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया कि हम यहाँ पर दोनों को यहाँ पर आक्स रिटर्न करने के लिए और आक्स डालने के लिए हम इन दोनों को यूज करते हैं। अगर हमें इन दोनों को यूज नहीं करना है तो यहाँ पर जो कपलिंग लीड हमारी आती है, जो एम्पलीफायर से डायरेक्ट आते हैं, तो यहाँ पर देख रहे हैं आप ये हाई लिखा है, यहाँ पर लो लिखा है, तो यहाँ पर लेफ्ट और राइट लिखा है। तो यहाँ पर लेफ्ट चैनल में यहाँ पर दो सॉकेट बने हुए हैं और इधर राइट चैनल में भी दो सॉकेट बने हुए हैं। तो यहाँ पर हाई लाइन आउटपुट, तो यहाँ पर देख रहे हैं ये लाइन आउट है और यहाँ पर जो है ये लो है। तो यहाँ पर हाई लो और लाइन आउट के लिए दोनों जो है यहाँ पर हमारे बने हुए हैं। और यहाँ पर जो हमारा जो इसका जो चैनल है, तो आपको मैं इसका एक नंबर चैनल से मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं, मान लीजिए हम इसको फर्स्ट नंबर से स्टार्ट करते हैं। तो एक नंबर में जब आप, तो इसका जो ये पार्टीशन है ये एक एक पार्टीशन जो इसमें जोड़ जोड़ कर बनाया गया है। तो यहाँ पर आप देखिए ये जो हमारा फर्स्ट नंबर है ये वॉल्यूम, ये हमारा जो है यहाँ पर पैन है। तो यहाँ पर ये पैन यानी कि आवाज़ में थोड़ी सी तीखापन पैदा करने के लिए ये जो है यहाँ पर यानी कि उसमें जो है थोड़ा सा उसके लिए यहाँ पर ये पैन का यूज किया जाता है। यहाँ पर ये है इको, तो इको को आपको पता है कि जो ध्वनि की गूंज होती है उसको बढ़ाने के लिए जो है हम यहाँ पर इको का इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ पर हमारा जो आगे है ये हमारा है यहाँ पर ऑक्स, तो यहाँ पर ऑक्स जो हमारा होता है यानी कि जो इनपुट सिग्नल होता है उसको कंट्रोल करने के लिए हम यहाँ से एक बार सेट कर लेते हैं। जैसे कि इसको हम यहाँ से बढ़ाते तो हैं लेकिन यहाँ पर जो है इससे हम इसको सेट कर लेते हैं। यहाँ पर है हमारा बेस है, आगे हमारा यहाँ पर मिड है, यहाँ पर हमारा ट्रेबल है और यहाँ पर हमारा ये गेन है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसमें सारी चीजें एक ही तरह, तो यहाँ पर ये माइक के लिए है और यहाँ पर ये लाइन के लिए, यानी कि आप इनपुट सिग्नल यहाँ पर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर गेन है, ट्रेबल है, मिड है, बेस है और यहाँ पर आक्स है और यहाँ पर इको है और पैन है। तो इतनी सारी चीजें इसमें एक ही चैनल में देखने को मिलती हैं और वो भी इसमें चौदह चैनल हैं। तो ये जो आहूजा का जो मॉडल है ये एम एक्स चौदह बारह डिजिटल इको रिवर्ब ये जो है इसका मॉडल है। यहाँ पर एक ऑन ऑफ स्विच है, तो मैं इसको एक बार मैं ऑन करता हूँ मैं, तो यहाँ पर आप देखते हैं, तो ये देख रहे हैं आप यहाँ पर ये पावर आ गया।
और यहाँ पर जो है इसका ये वीयू मीटर देख रहे हैं आप, ये तो ये कुछ इस तरह से चल रहा है। तो इसमें ये जो ये एम्पलीफायर की जो ये लीड कपलिंग करते हैं तो उसके लिए और यहाँ पर डबल सिग्नल स्टीरियो के लिए यहाँ पर दोनों चीज़ें जो है इसमें दी गई हैं। तो यहाँ पर ये सिग्नल का लेफ्ट है, ये राइट है, ये ग्राउंड है। यहाँ पर ये लेफ्ट राइट और ये ग्राउंड है। यहाँ पर सिग्नल है और ग्राउंड है। तो हमारे जो एम्पलीफायर के जो होते हैं, जो कपलिंग लीड होते हैं, उसमें केवल हमारा दो ही चीज़ें होती है, एक सिग्नल होता है, ग्राउंड होता है। और जो हमारे माइक के, के लिए यूज करते हैं या फिर फ़ोन के लिए यूज करते हैं तो उसमें हमारा सिग्नल प्लस माइनस ग्राउंड होता है और लेफ्ट राइट ग्राउंड होता है। तो इसको हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद हम इसको देखते हैं और हम इसमें एक चीज़ हम इसमें देखेंगे कि जैसे कि इसमें तो बहुत सारे हैं तो इसे अपने से बनाना तो काफ़ी मुश्किल है, लेकिन इसका जो दो चैनल है, यानी कि यहाँ से जो ये दोनों मास्टर हैं, इन दोनों मास्टर की सर्किट को हम कॉपी करेंगे और यहाँ पर जो है इसका हम दो, दो से तीन चैनल का हम कॉपी करेंगे। तो मैं यहाँ पर को दो चैनल की सर्किट बनाऊंगा पूरी, जिससे कि आपको जितने चैनल की ज़रूरत हो आप उतने चैनल को आप बना सकते हैं। तो इसको मैं ओपन करूंगा। ओपन करने के बाद जो है फिर हम इसके अंदर देखते हैं। उसके बाद जो है इसकी सर्किट को हम कॉपी करके इसका सर्किट डायग्राम तैयार करते हैं। उसके बाद जो है इसको प्रिंट करके आप बनाएंगे। उसके बाद इसको हम टेस्ट करेंगे और ये काफ़ी अच्छा, बहुत ही महंगा ये माना जाता है। तो ये आहूजा का है जो कि 14 चैनल में है, काफ़ी बिग साइज का है। आप।